भाई उसने बोला है गर्ल्स होनी चाहिए, टॉपर होनी चाहिए, कैप्टन भी होनी चाहिए। उसने सोशल एक्टिविस्ट होना चाहिए या नहीं होना चाहिए इसके बारे में कोई जानकारी नहीं दी है। बहुत हैवी कैलकुलेशन नहीं है, एकदम ईजी है। अभी तक आपको होपफुली ये याद हो गया हो कि जनवरी फरवरी के डेज कैसे लिखने हैं। Hello and welcome to the Adda247 platform. My name is Marut Sharma, आपका क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड और logical reasoning का दोस्त। ये वीडियो जो है मैंने खास तौर पे इसलिए बनाई है ताकि आप लोगों की जो कॉन्सेप्चुअल तैयारी हो रही है उसके साथ साथ पैरेलली प्रैक्टिस भी होती रहे, राइट। तो आज का ये जो वीडियो है इसमें बहुत अच्छे क्वेश्चंस का एक मिक्सचर है जिसको आपको ट्राई करना है। अब क्योंकि ये वीडियो काफ़ी बच्चे देख रहे होंगे, हो सकता है साइमल्टेनियसली भी देख रहे हो और सबको अलग अलग टाइम लगता है, तो इसके लिए उससे बचने के लिए मैंने क्या किया है, आप ये वीडियो देख रहे होगे, जैसे ही क्वेश्चन अनाउंस होगा आप पॉज करके अपना टाइम लेकर के क्वेश्चन सॉल्व कर देंगे और फिर प्ले करके वापस आप अपना सोल्यूशन देख लेंगे जो मैं खुद एक्सप्लेन कर रहा हूँ, राइट। वीडियो को एंड तक जरूर देखना, कुछ इंटरेस्टिंग क्वेश्चंस, इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट्स और ट्रिक्स देखने को मिलेंगे आपको और इस वीडियो के एंड तक आपकी खासी प्रैक्टिस हो जाएगी logical reasoning को लेकर के as far as the examination is concerned. So all the best guys, let's start. तो ये संकल्प सीरीज की ही मिक्स प्रैक्टिस है। पहला क्वेश्चन आपके सामने आ गया है, मैं साइड हट रहा हूं, आप पॉज करके एक बार को क्वेश्चन को आप देख सकते हैं और टाइम ले सकते हैं अपना। अब मैं आपको इसका सोल्यूशन एक्सप्लेन कर देता हूं। आपको पूछ रहा है कि इन तीन में से चार वर्ड्स, इन चार में से तीन वर्ड्स एक जैसे हैं और एक वर्ड अलग है। अब इसमें अक्सर क्वेश्चन ऐसे ही पूछता है जहां पे जो बच्चे सोचते हैं ना कि हिंदी से हेल्प मिल जाएगी, इंग्लिश में जो वर्ड होता है बस उसी का हिंदी डायरेक्ट ट्रांसलेशन लिखा होता है, उसका एग्जैक्ट मतलब नहीं लिखता है, क्योंकि फिर पढ़ के आपको पता लग जाएगा। तो यहाँ पे आपको इंग्लिश की वोकेबलरी स्ट्रांग होना बहुत जरूरी है। तो यहाँ पे लिखा हुआ है डो। डो का मतलब क्या होता है बेटा? डो का मतलब होता है फीमेल। डियर भी कह सकते हो, रैबिट भी कह सकते हो, ऐसे कई जानवरों को फीमेल वर्जन को जो है डो कहा जाता है, फेमिनिन को। विक्सेन जो होता है वो फीमेल फॉक्स को कहा जाता है, ठीक है। क्वीन तो हमें पता ही है, फीमेल किंग का ऑपोजिट होता है, मतलब किंग का फीमेल वर्जन होता है। लेकिन फॉन जो है, फॉन जो होता है वो ऑफस्प्रिंग होता है। फॉन जो होता है वो यंग वन होता है, यंग डियर को हम फॉन बोलते हैं। तो आपका ऑप्शन बी जो है वो ऑड वन आउट हो गया। तीनों को आप एक ग्रुप में डालेंगे कि ये फीमेल्स हैं, फेमिनिन्स हैं, ये जो है वो यंग वन है, ऑफस्प्रिंग है, इसीलिए ऑप्शन बी करेक्ट आंसर है, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो आप यहां पे पॉज करके क्वेश्चन सॉल्व कर लीजिए। अब देखिए, मालिनी जो है अपने ऑफिस से बैंक की तरफ जा रही है, ठीक है। She started her journey facing west. ध्यान रखना, मालिनी ने शुरुआत की है इस तरफ फेस करके। यहां से she went 2 kilometre straight, तो यहां से वो 2 किलोमीटर स्ट्रेट चली गई।
उसके बाद राइट की तरफ 3 किलोमीटर्स, तो राइट की तरफ 3 किलोमीटर्स, और उसके बाद फाइनली लेफ्ट जाके 2 किलोमीटर और जाके वो बैंक पहुंच गई। तो यहाँ पे 2 किलोमीटर और चल के वो बैंक पहुंच गई है और अपनी शुरुआत उसने ऑफिस से की थी। क्वेश्चन पूछ रहा है आपसे बैंक और ऑफिस के बीच का मिनिमम डिस्टेंस, शॉर्टेस्ट डिस्टेंस बताइए। कैसे बताएंगे आप? इसको ज्वाइन कर देंगे। अब कुछ बच्चे इसको दो अलग अलग राइट एंगल लेकर के सॉल्व करने जाते हैं, ठीक है। उनको लगता है कि इसमें हम लगाएंगे हाइपोटेन्यूज निकलेगा, इसमें हम लगाएंगे हाइपोटेन्यूज निकलेगा, दोनों को ऐड करेंगे आंसर निकालेंगे। बेटा एग्जाम में आप कंफ्यूज हो जाओगे और एक गलती कर बैठोगे। यहाँ पे आप अज्यूम कर लोगे कि ये 3 किलोमीटर की लाइन एग्जैक्टली 1.5 1.5 में डिवाइड हो रही है, जबकि ऐसा नहीं है। आप इसको x लोगे, इसको x 3 minus x लोगे, फिर जाके सॉल्व करोगे तब जाके आंसर आएगा, जो कॉम्प्लिकेटेड है। इसको सिंप्लीफाई कैसे करना है, आप एक सिंगल राइट ट्रायंगल अज्यूम कर लो। ये देखो ऐसे एक्सटेंड कर लो इसको, तो ये 2 किलोमीटर था, ये 2 किलोमीटर नीचे आकर के कितना बन जाएगा बेटा, ये भी 2 किलोमीटर बन जाएगा। और ये 3 किलोमीटर यहां आके कितना बन जाएगा बेटा, ये भी 3 किलोमीटर बन जाएगा। तो बेसिकली ये कुछ नहीं है, ये एक ऐसा फिगर बन गया आपके सामने जहां पे ये 3 है, ये 4 है और आपसे ये डिस्टेंस मांग रहा है। आपको ट्रिपलेट्स की जानकारी है, अब तक आपको पता लग गया होगा answer option D 5 kilometres. Clear? Next, चलो इसको देख लो एक बार, पॉज करके सॉल्व करना शुरू कर सकते हैं। चलिए अब इसको मैं एक्सप्लेन कर देता हूं। इसमें आपको कोडेड वर्जन में कोड्स दिए हुए हैं और एक फाइनली एक्सप्रेशन दिया हुआ है। हमने काफी ऐसे क्वेश्चंस निपटाए हैं। यहां पे क्वेश्चन पूछ रहा है P का Q से क्या रिलेशन है, तो आपको पूरा जो है एक्सप्रेशन आपको डिकोड करना है, एक्सप्रेशन का ट्री बनाना है। दो टर्म्स एट अ टाइम ले लीजिए, तो P divided by M, P is the brother of M, तो P is the brother of M. Next M into R, M into R मतलब M is the sister of R, तो M is the sister of R. R minus Z, R minus Z is R is the daughter of Z, तो R is the daughter of Z। अब ये भी तो उन्हीं के बच्चे होंगे ना, P और M। And Z plus Q, Z plus Q mean Z is the wife of Q, तो Z wife है Q, तो Q obviously क्या होगा, हस्बैंड होगा। बन गया ट्री। क्वेश्चन पूछ रहा है how is P related to Q। इस क्वेश्चन में कोई दम है क्या? P का Q से क्या संबंध है बेटा? सन है, P is the son of Q, Q की वाइफ की बेटी का भाई। अब ये इनडायरेक्ट रिलेशन अगर समझना है तो वैसे Q का डायरेक्ट सन है। ट्री बना लिया, आंसर आ गया, right. Okay, next question, pause करके सॉल्व कर लीजिए, मैं आपको आगे समझा दे रहा हूं। अब यहां पे देखो, मैंने हमेशा बोला है ऑर्डर बेस्ड क्वेश्चन में स्कोप डिफाइन करना बहुत जरूरी होता है। <clears throat> यहां पे दक्ष की बात कर रहा है, मानिक की बात कर रहा है, रोहन की बात कर रहा है, सोमेश की बात कर रहा है, फरहान की बात कर रहा है, पांच लोगों की बात कर रहा है। पांच लोगों का स्कोप आप सेट कर लोगे, ठीक है। अब दक्ष जो है वो मानिक से लंबा है बट रोहन जितना लंबा नहीं है, मतलब दक्ष मानिक से तो लंबा है, रोहन से छोटा है, इतना तय है, ठीक है। Somesh is shorter than Daksh but taller than Farhan. अब दक्ष से शॉर्टर है सोमेश, तो सोमेश यहां कहीं हो सकता है, हो सकता है इससे भी शॉर्टर हो, पर फरहान से लंबा है तो फरहान लंबा हो जाएगा। Who among them is the shortest? अब यहां प्रॉब्लम है, ये नहीं बोला है किसी ने भी कि दक्ष जो है वो इमीडिएटली मानिक से टॉलर है, उससे नीचे कोई है ही नहीं, या उससे इमीडिएट नीचे सिर्फ मानिक ही है, ऐसा नहीं है। तो आप सोमेश और फरहान की प्लेसमेंट इनके बीच में भी कर सकते हो, इधर भी कर सकते हो, दोनों को नीचे भी बिठा सकते हो। यहां बहुत बच्चे फरहान आंसर देते हैं जबकि वो आंसर ट्रैप है, आपको गलती कराने के लिए मजबूर करता है। यहां पे करेक्ट आंसर होगा बेटा डेटा इनएडिक्वेट। आप कंफर्म नहीं बता पाओगे कि लास्ट में सबसे छोटा कौन है, तो ऑप्शन डी राइट होगा। ध्यान रखो, यहां पे एक सबक सीखो, जब भी आपको data inadequate, none of these ऐसा ऑप्शन दिखता है, थोड़ा सा बारीकी से और ध्यान से देखना उस क्वेश्चन को। अक्सर डेटा इनएडिक्वेट और can not be determined इसमें तो जरूर आता है, नन ऑफ these में फिर भी वो आंसर बहुत रेयरली मिलेगा आपको। Understood, clear? Next question, चलिए इसको सॉल्व कर लीजिए पॉज करके। अब four friends are sitting in a row facing north. बहुत ही आसान क्वेश्चन है, चार दोस्त बैठे हैं, सिर्फ चार ही बिठा रखे हैं तो कोई ज्यादा बड़ी बात नहीं है। B is at one end, अब हमें पता नहीं है यहां है या यहां है, तो आप यहां भी बिठा सकते हो, यहां भी बिठा सकते हो, दो केस बन रहे हैं। A is second to the right of D, यानी जहां भी डी होगा उससे सेकंड राइट पे ए है। D is between B and C. अब डी अगर बी और सी के बीच में है, यानी ये ऐसी पोजीशन होगी चार लोगों की, और यहां पे तो बी आएगा नहीं, तो बी के आने के चांस यहीं पे है। तो आपको क्या दिख गया, ये क्या अरेंजमेंट है, बी डी सी ए, ये अरेंजमेंट आपके सामने आ गया है। क्वेश्चन पूछ रहा है which of the following statements is not true. इन चारों ऑप्शन में से कौन सा करेक्ट नहीं है इस अरेंजमेंट को देखते हुए। C is sitting to the immediate right of D, दिख रहा है, ये करेक्ट है। B is sitting to the immediate left of D, दिख रहा है, करेक्ट है। A and B are sitting next to each other, बिल्कुल भी नहीं है। तो option C is your correct answer. Which of the statement is not true, option C correct answer आ गया। नेक्स्ट, अब यहां पे आप इसको पॉज करके सॉल्व कर लीजिए, बहुत इजी क्वेश्चन है। चलिए, सिंपल डिफरेंस बेस्ड सीरीज है, कुछ नहीं है। 93 में आपने 2 से बढ़ा दिया 95, इसको आपने 3 से बढ़ा दिया 98, इसको आपने 4 से बढ़ा दिया, सॉरी 5 से बढ़ा दिया 103, और इसको आपने 7 से बढ़ा दिया 110। कुछ नहीं हो रहा था, यहाँ पे देखोगे 2 3 5 7, ये प्राइम नंबर्स की सीरीज है। तो नेक्स्ट किससे बढ़ेगा? कुछ बच्चे 9 से बढ़ा देते हैं बेटा, 11 से बढ़ेगा ये, ठीक है। आप लकी हो कि 119 ऑप्शन में नहीं दिया हुआ है, नहीं तो बच्चे अक्सर उसको जल्दबाजी में टिक करके आते हैं। 110 प्लस 11 121 हो जाएगा, आपका आंसर आ गया। क्लियर?
डन। प्राइम नंबर से बढ़ती हुई सीरीज है, कोई बड़ी बात नहीं है। चलिए इसको सॉल्व कर लीजिए पॉज करके। Right, now this one again very easy question, आपको मैं बता चुका हूं ऑलरेडी ये कैसे पैटर्न फॉलो करता है। ये 16, 17, 18, 19, नेक्स्ट वाला पक्का कौन सा होगा, 20 होगा। अच्छा, अगर आप ऑप्शन देखोगे आपको आगे जाने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, आपका क्लियर आंसर आपके सामने आ चुका है। क्लियर? चलो आगे। अब ये वेन डायग्राम आपको दिया है, आप पॉज करके देख लीजिए और इसको सॉल्व कर लीजिए। तो ये वेन डायग्राम आपको दिया गया है जिसमें हेक्सागन जो है वो कैप्टन्स को रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है। ट्रायंगल जो है वो गर्ल्स के लिए है, रेक्टेंगल जो है वो टॉपर्स के लिए है, सर्कल जो है वो सोशल एक्टिविस्ट के लिए। अब इसमें आपको ध्यान रखना है कि ये चीजें आप लेबल नहीं कर पाओगे, अगर ऑनलाइन एग्जाम हो जाता है तो लेबल नहीं कर पाओगे, तो आदत बनानी है शेप्स के साथ याद रखने की, ठीक है। क्वेश्चन पूछ रहा है how many girls are toppers and captains also. Again यहां पे ऑप्शन में जो आंसर बच्चे गलती करते हैं जल्दी में वो नहीं दिया हुआ है, लकीली नहीं दिया हुआ है, वरना बच्चे अक्सर क्या समझते हैं, भाई गर्ल्स है मतलब ट्रायंगल होगा, टॉपर्स है मतलब आपका रेक्टेंगल होगा, और कैप्टन्स है मतलब हेक्सागन होगा। हेक्सागन, रेक्टेंगल और ट्रायंगल के बीच में आपको 5 नजर आता है और आप 5 ढूंढते हो यहाँ पे, तो टाइम वेस्ट तो होता है कम से कम, राइट। भाई उसने बोला है गर्ल्स होनी चाहिए, टॉपर होनी चाहिए, कैप्टन भी होनी चाहिए, उसने सोशल एक्टिविस्ट होना चाहिए या नहीं होना चाहिए इसके बारे में कोई जानकारी नहीं दी है। तो अगर सोशल एक्टिविस्ट नहीं होती और बाकी तीनों होती तो ये होता, और बाकी तीनों के साथ साथ सोशल एक्टिविस्ट भी होती तो ये होता। तो आपका फाइनल आंसर 8 + 5 = 13 आएगा बेटा। ध्यान रखना, थोड़ा सा इंपॉर्टेंट वेरिएशन है, थोड़ा सा स्लाइट वेरिएशन है, थोड़ा इशू आ जाता है बच्चों को, क्लियरली देख लो समझ में आ जाएगा, राइट। नेक्स्ट, चलिए इसको ट्राई कीजिए पॉज करके। ये क्वांट बेस्ड क्वेश्चन है, थोड़ा सा एक आधा बीच में <laughs> ट्विस्ट के लिए मैं ले आया हूं, इसको पॉज करके आप एक बार सॉल्व कर लीजिए, राइट। तो देखते हैं अब, एक कोचिंग इंस्टीट्यूट में number of students in class 10th is 1/3, 1/3 more than the number of students in 12th। तो 10th में जो बच्चे हैं 1/3 रेशियो दे रखा है आपको, और 12th में कुछ बच्चे हैं, आपको बोल रहा है ये 1/3 ज्यादा है। देखो रेशियो फ्रैक्शंस कैसे काम करता है हमेशा, अगर आपको रेशियो या फ्रैक्शन दे रखा है, आपको बोल रहा है 1/3 ज्यादा है, तो आपको ये ऊपर न्यूमरेटर में ऐड कर देना है। अगर यही ये बोलता 1/3 कम है, अगर ये बोलता 1/3 कम है तो यही आप इसको सब्ट्रैक्ट करते, तो 1 - 3 नहीं 3 - 1 करते तो क्या बचता है 2/3 बचता। तो आप फाइनल प्रोडक्ट को 2/3 से मल्टीप्लाई करोगे तो कम हो जाएगा, और इसको यहाँ पे 4/3 से करोगे तो ज्यादा हो जाएगा। अभी हमें ये तो चाहिए नहीं, हमें ये चाहिए। तो 10th में बच्चे 1/3 ज्यादा है तो टोटल 4/3 रेशियो है। किसका रेशियो है बेटा? 10th और 12th के बच्चों का रेशियो कितना दे रखा है आपको? अब 4/3 आपने निकाल लिया। अब वो बोल रहा है टोटल बच्चे कितने हैं, 112 हैं। जब रेशियो 4:3 है तो दोनों को ऐड कर लो, यानी कि 7 रेशियो यूनिट की वैल्यू 112 है, तो रेशियो यूनिट कितना आ गया बेटा? टेबल्स याद होनी चाहिए, रेशियो यूनिट 16 आ गया है। क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है 10th में कितने बच्चे थे, 10th का रेशियो यूनिट फैक्टर कितना था 4, तो 4 को 16 से मल्टीप्लाई कर दो, 64 आपका आंसर आ जाएगा, क्वेश्चन खत्म हो जाएगा बच्चा। क्लियर? इसको कई बच्चे कन्वेंशनल मैथमेटिक्स से करने जाते हैं, कर सकते हो, गलत फिर भी नहीं होगा, बट आपका टाइम थोड़ा सा कम से कम 2 से 3 सेकंड अगर आप मैथ्स में थोड़ा अच्छे हो, और 4 से 5 सेकंड अगर आपको टाइम लगता है सोचने में, एक्स्ट्रा लगेगा, that waste a lot of your time. Okay done, next. चलिए पॉज कीजिए, सॉल्व कर लीजिए। गुड। देखिए अब यहां पे क्या है, अक्सर इन क्वेश्चंस में आप कभी, जैसे मैंने आपको बोला डिवीजन पे फोकस करना है जब साइन चेंज करने को बोल रहा है, वो सब बात ठीक है, बट यहां पे आपसे बोल रहा है कौन सा साइन चेंज करोगे इक्वेशन करेक्ट हो जाएगा। अब यहां पे आप डिवीजन हटाओ ना हटाओ, कहीं भी डालो, सारे 15 है तो वो तो डिविजिबिलिटी तो रहेगी, वो तो लॉजिक नहीं लगेगा। तो यहां आपको चेक करना पड़ेगा। हाँ, इतना आप सोच सकते हो कि इसको अगर पार्शियली रफली सॉल्व करो तो सबसे पहले ये डिवाइड होके 1 बनेगा, ठीक है, ये मल्टीप्लाई होके 225 बनेगा। अब माइनस 225, ठीक है, 1 और प्लस 15, मतलब ये 16 माइनस 225 बहुत बड़ा नंबर नेगेटिव में जा रहा है। आपको सिर्फ 15 चाहिए, यानी ये मल्टीप्लाई तो हटेगा, पक्की बात है, ये यहां नहीं रहेगा। तो आप मल्टीप्लाई वाले पहले चेक कर लो, ए और डी आपके पास है, आप पहले चेक करो। पहले ए ऑप्शन चेक करेंगे तो 15 multiplied by 15 divided by 15 minus 15 plus 15 की वैल्यू 15 होनी चाहिए। चेक कर लेते हैं, 15 डिवाइड बाय 15 हो गया 1 इंटू 15 माइनस 15 प्लस 15। अब ऐसे बाद में मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ गया 15 माइनस 15 प्लस 15। बेसिकली ऐसे आप डायरेक्ट कैंसिल कर सकते हो प्लस माइनस, बट ऐसे आप देखोगे तो प्लस और प्लस ऐड हो जाएगा, 30 माइनस 15 बच जाएगा, जो कि 15 आएगा, जो कि RHS के बराबर है, यानी ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर है। तो इनमें कभी भी चारों ऑप्शन चेक नहीं करने हैं, आपको स्मार्टली ये देखना है कि भाई कौन से को मैं पहले वेरीफाई करूं ताकि मेरा टाइम बचे। आखिरकार मकसद क्या है बेटा? सिर्फ टाइम बचाना। गुड, चलिए ये वाला क्वेश्चन कीजिए, पॉज कीजिए और ये कीजिए। आप में से बहुत लोगों को मिसिंग नंबर्स को ज्यादा पसंद है, मैट्रिक्स बेस्ड, तो ये आपके लिए आ गया क्वेश्चन, पॉज करके सॉल्व कर दीजिए।
गुड। अब ये सारा खेल ऑब्जर्वेशन का है, ठीक है, सारा गेम ऑब्जर्वेशन का है। अब अगर आप देखोगे आप इसको कैसे अटेम्प्ट कर सकते हो, तो इसमें अक्सर जब ऐसे लंबे कॉलम वाइज ज्यादा नंबर होते हैं तो मतलब अक्सर ये कॉलम वाइज ही चल रहा होता है, ठीक है। अगर ये रो और कॉलम इक्वल हो तो कुछ चांसेस हैं कि आप रो वाइज भी चेक करोगे, कॉलम वाइज भी चेक करोगे, बट अगर ज्यादा नंबर्स कॉलम में है तो ज्यादा चांस है कॉलम वाइज चल रहा है, मतलब यहाँ कुछ ऑपरेशन हो रहा है और ये नंबर आंसर में मिल रहा है आपको, ठीक है। अब आप ध्यान से देखोगे तो आपको क्या नजर आएगा कि आप अगर 14 और आप रैंडमली ऐड करके देख लो, 20 12 ऐड करोगे तो 20 आ जाएगा, उससे कोई रिलेशन नहीं है। 14 और 8 ऐड कर लो, ये देखो दिख गया ना, इन दोनों कॉलम्स को ऐड कर लो, कितना आ रहा है 22, और इसमें से ये सब्ट्रैक्ट कर लो तो 8 प्लस 14 माइनस 12, 22 माइनस 12 कितना हो गया 10 आ रहा है। चलिए वेरीफाई कर लेते हैं। सेम चीज यहां करेंगे, यहां पे प्लस करेंगे, यहां पे माइनस करेंगे। 11 प्लस 7 आपका 18, उसमें से 6 माइनस करेंगे, बिल्कुल 12 आ रहा है, तो ये करेक्ट है। तो आपको क्या करना है, 1 प्लस 12 और उसमें से सब्ट्रैक्ट कर लेना है 9, तो 13 माइनस 9 आपका 4 आंसर आ जाएगा, जो कि ऑप्शन क्लियर। ऑब्जर्व करोगे नजर आएगा पैटर्न, ठीक है। सोच बस यहाँ पे ये रखनी है कि अगर यहाँ पे ज्यादा नंबर है कॉलम में तो चांसेस है कॉलम वाइज चलने का, अदरवाइज रो वाइज चल रहा होगा। चलो नेक्स्ट, पॉज कर लीजिए, सॉल्व कर लीजिए। काउंटिंग ट्रायंगल्स का अच्छा क्वेश्चन है ये। चलो देखते हैं। I know इसमें बहुत बच्चों ने 16 आंसर दे रखा होगा, कुछ कम बच्चे हैं जिन्होंने शायद 19 भी दे दिया होगा, और ये दोनों ही आंसर गलत है। अब देखना कैसे, ठीक है। यहां पे सबसे पहले आप पूरी फिगर को इग्नोर करो, सिर्फ इतना सा ये स्क्वायर देख लो। ये स्क्वायर क्या है बेटा, 4 पार्ट्स में डिवाइडेड हो रहा है, करेक्ट। तो 4 इंटू 2 कितना हो गया, 8। अब इसको इग्नोर करो, बाहर वाले स्क्वायर को देख लो, तो बाहर वाला स्क्वायर भी 4 पार्ट्स में ही डिवाइड हो रहा है, तो 4 इंटू 2 कितना हो गया, 8। ये तो आगे मेरे 16 वाले बच्चे, <coughs> सॉरी, ये आगे मेरे 16 वाले बच्चे, लेकिन अभी खत्म नहीं हुआ, अभी और है, ठीक है। अब और क्या है, तो और मैं आपको दिखा देता हूं ब्लू इंक से। अब यहां थोड़ा दिमाग लगाते हैं बच्चे, बोलते हैं अरे ये तो ना, ये वाला ट्रायंगल तो हमने काउंट ही नहीं किया, तो ये छोटा सा एक ट्रायंगल जो वर्टिकली 2 पार्ट्स में डिवाइडेड है, तो 3 और ऐड हो गए। ये आ गए मेरे 19 वाले बच्चे, बट उन्होंने भी 2 ट्रायंगल और मिस कर दिए बेटा। ये छोटे 2 ट्रायंगल और आपको मैनुअली काउंट करने पड़ेंगे, एक इधर और एक इधर।
ठीक है, तो 2 और ऐड हो जाएंगे और आपका आंसर क्या हो गया, 16 + 5 21। ठीक है, क्लोज ऑब्जर्वेशन का खेल है और कुछ नहीं है। मैंने ट्रिक्स बता दी है आपको ऑलरेडी क्लास में, अगर नहीं देखी है काउंटिंग की वीडियो जाकर के देखो। काउंटिंग ट्रायंगल्स और काउंटिंग स्क्वायर्स एंड रेक्टेंगल्स का जो भी बेसिक कॉन्सेप्ट है मैं सब बता चुका हूं। बस क्वेश्चन में आपको ध्यान से थोड़ा स्लो डाउन होकर के ऑब्जर्व अच्छे से करना है, कॉन्फिडेंस बिल्डअप होगा जब आप प्रैक्टिस करेंगे। नेक्स्ट, पॉज कर लीजिए, सॉल्व कर लीजिए। <coughs> सॉरी, चलिए, a cube is made by folding the given sheet. इस शीट को फोल्ड करके क्यूब बन रहा है। आपको बस ऑपोजिट पेयर बताने हैं, कुछ भी नहीं है। लॉन्गेस्ट वर्टिकल साइड आपने ले लिया, उसमें ऑल्टरनेट जो है वो ऑपोजिट होंगे, यानी आपको क्या दिख रहा है, एम के ऑपोजिट क्यू होगा, आर के ऑपोजिट ओ होगा, और जो ओवरहैंग्स है जो बच गए हैं वो ऑपोजिट होगा, एन के ऑपोजिट पी होगा बेटा। ये आपने कंफर्म कर लिया। अब आप इनमें से कोई भी पेयर ऑप्शन में देख लो, एन क्यू तो है नहीं, होगा नहीं, क्यू पी है नहीं, होगा नहीं, एम पी भी है नहीं, होगा नहीं, बस एक आर ओ बचा है। आर ओ एक ऐसे टर्म्स हैं जो आपस में ऑपोजिट होंगे। डन, इजी। क्यूब और डाइस के क्वेश्चंस इजी होते हैं मोस्टली। चलिए पॉज कर लीजिए, ये वाला क्वेश्चन कर लीजिए। देखिए अब इस क्वेश्चन में, ये क्वेश्चन है time based but normal conversion है, जो सबसे पहले क्लॉक शुरुआत करते हुए सबसे पहले स्लाइड में जो बताया था मैंने। यहां पे बच्चे क्या करते हैं, उनको लगता है 2.47 आवर्स मतलब 2 घंटे और 47 मिनट कंसिडर कर लेते हैं, और बहुत बच्चे ऑप्शन सी लिख के आ जाते हैं नादानी में, वो गलत है बेटा, ठीक है। फिर कुछ बच्चे ज्यादा दिमाग लगाते हैं, बोलते हैं 2 आवर्स फर्स्ट डेसिमल प्लेस पे 40 मिनट्स, सेकंड डेसिमल प्लेस पे 7 सेकंड्स, तो वो ये वाला आंसर भी लगा देते हैं, वो भी गलत है, डिस्ट्रैक्टर ऑप्शन। इसको कैसे चेक करते हैं हम लोग, आप 2 आवर्स 2.47 लिखा है ना, 2 आवर्स को तो अलग कर लो, ये तो है ही आंसर। ये 0.47 आवर्स को, क्योंकि ये डेसिमल पार्ट है, इसको मिनट्स में कन्वर्ट करो। कैसे करोगे बेटा, किसी भी पार्ट को मिनट्स में कन्वर्ट करना है तो 60 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। अब इसको करोगे तो कितना आएगा, 28.20। तो अब फिर से जो होल पार्ट आ गया ये अब मिनट्स बन जाएगा। आंसर तो आपको दिख ही गया होगा, ठीक है। और ये 0.20 जो है आप फिर उसको सेकंड्स में कन्वर्ट करोगे तो ये आ गया 12 2 0 और ये 12 सेकंड्स आपका आंसर आ गया। जो होल पार्ट है वो अलग करोगे तो 2 घंटे 28 minute 12 second, option A is the right answer. Clear? Easy multiplication based conversion है, कुछ नहीं है, कभी कभी चांस कम है बट आ सकता है इसका क्वेश्चन। चलिए नेक्स्ट, पॉज कर दो, आंसर निकाल दो।
चलो अब डे ऑफ the week मांग रहा है 1 अप्रैल 2021। मैंने आपको ऑलरेडी बता चुका हूं ये कि कैसे करना होता है क्वेश्चन। जो रनिंग ईयर दिखा रहा है आप उसमें से 1 माइनस कर लोगे। इसको दो पार्ट में डिवाइड करेंगे, century part and extra. Century part हमने देखा है 400 का मल्टीपल होगा तो 0 ऑड डेज आएंगे, तो खत्म हो गया 2000 साल का तो हिसाब। 20 ईयर्स में 20 ऑड डेज तो आएंगे ही, प्लस बेटा 20 में कितने लीप आएंगे बीच में, आप डिवाइड करोगे तो इसका क्वोशेंट ले लोगे 5, तो आपके पास आ गए 25 ऑड डेज। और अगर उसका 7 से रिमाइंडर निकालोगे, 7 3 21, 25 में से 21 माइनस करोगे तो 4 बच जाएगा बेटा। ठीक है, ये करने के बाद आप 2021 के कैलेंडर में आ गए हो। अब आपको 1 अप्रैल तक जाना है। जनवरी 31 डेज की होगी, 2021 लीप नहीं था तो फरवरी 0 जाएगा, मार्च फिर 31 डेज का होगा, और अप्रैल में तो 1 तारीख तक ही जाना है तो अप्रैल का 1 डे आ जाएगा। अब इसको ऐड कर लो, 3 3 6 4 10 1 11, और 11 का अगर आप 7 से रिमाइंडर ले लोगे तो फाइनली आपके पास आंसर बचेगा 4। और क्योंकि डे नहीं गिवन है तो फोर्थ डे कौन सा होता है हमेशा Thursday. Option C is the right answer. Clear? बहुत हैवी कैलकुलेशन नहीं है, एकदम इजी है। अभी तक आपको होपफुली ये याद हो गया हो कि जनवरी फरवरी के डेज कैसे लिखने हैं। ठीक है, बता चुका हूं, कैलेंडर का एक अच्छा सेशन लिया था 7 डे 7 मैराथन के टाइम, नहीं देखा है जाकर के देख लो। ठीक है, चलो नेक्स्ट बताओ। फिगर सीरीज अक्सर आ जाती है, बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, आप पॉज कीजिए, क्वेश्चन का आंसर निकालिए। गुड, अब देखते हैं, कुछ नहीं है, पैटर्न ऑब्जर्व करना है आपको। ठीक है, सबसे पहले आप देखो, आप ये वाला फिगर देख लो, ये वाला फिगर यहां पे फिल्ड है, ये क्लॉकवाइज रोटेट हो रहा है ऐसे, ठीक है, और फिर फ्लिप हो जा रहा है, फिर क्लॉकवाइज रोटेट हो रहा है ऐसे, फिर फ्लिप हो जा रहा है। तो अब नेक्स्ट में क्लॉकवाइज ऐसे रोटेट होगा और फिर फ्लिप हो जाएगा, यानी ये कैसा दिखेगा आपको, ये यहां पे कुछ ऐसे बन के आएगा। ठीक है, और वो फिगर आपको कहां नजर आ रही है, इसमें तो नहीं है, इसमें नहीं है, इन दोनों में है। ठीक है, अब जो एलिमेंट इसमें अलग है, इन दोनों ऑप्शन में से जो एलिमेंट अलग है आप उसी पे फोकस करोगे। देखो बेटा, ये सेम आ गया, ये सेम आ गया और ये भी सेम आ गया, तो इनको चेक करके टाइम वेस्ट नहीं करना है आपको, अब बस खाली एरो चेक करना है, व्हाइट वाला। ठीक है, जो हॉलो ब्लैंक एरो है उसको चेक करोगे तो ये था, ये फिर वही हो रहा है, ये क्लॉकवाइज जा रहा है और फ्लिप हो जा रहा है। ठीक है, फिर ये क्लॉकवाइज जा रहा है और फ्लिप हो जा रहा है, तो अब ये यहां क्लॉकवाइज आएगा और फ्लिप हो जाएगा, यानी ये एरो जो है आपका ऊपर की तरफ बना होगा ब्लैंक, और एरो ऊपर की तरफ ऑप्शन बी में बना हुआ है। Option B is the right answer. Observe तो करना ही है, साथ ही साथ टाइम बचाना है, तो सिंगल सिंगल एलिमेंट्स पे आंसर निकलेगा, पूरा फिगर चेक करने नहीं बैठोगे, टाइम बर्बाद नहीं करोगे। नेक्स्ट, पॉज कर लीजिए, आंसर निकाल लीजिए, फिलर्स हमने क्लास में किए हुए हैं।
चलो अब बहुत इजी क्वेश्चन है ये, बहुत इजी क्वेश्चन है। इसमें भी बच्चे क्या करते हैं, चारों ऑप्शन लगाने बैठ जाते हैं, नहीं लगाना है, पहले ऑब्जर्व करना है। क्या ऑब्जर्व करोगे? एस के बाद यहाँ पे 3 ब्लैंक है जिसमें GRT आ रहा है, यहाँ पे भी 3 ब्लैंक खाली है, चांस है कि GRT आएगा। और अगर आप सेकंड थर्ड फोर्थ ब्लैंक देखोगे तो GRT आपका सिर्फ इस ऑप्शन में आ रहा है, डी में। तो मैं ये नहीं कह रहा डी ही आंसर है, मैं कह रहा हूं पहले डी चेक करो, ठीक है। तो आप पहले डी चेक करोगे तो क्या आएगा, RT GRT SRG। अब ये कितने लेटर्स हैं? 4 4 8 4 12 4 16। अगर 16 लेटर्स हैं यानी कि क्या रिपीट पैटर्न होगा, 4 × 4 के होने का सबसे ज्यादा चांस है, राइट। 2 × 8 या 8 × 2 होने का बहुत कम चांस है। 4 × 4 चेक करो, RTSG RTSG बिल्कुल मिल गया रिपीट पैटर्न, आपका ऑप्शन डी आ गया है। That is how you can save time here. Done. Next, pause कर लीजिए, सॉल्व कर लीजिए, सिलोजिज्म का इजी क्वेश्चन है। चलो, सम पेन्स are cups, कुछ पेन्स जो है वो कप्स है। No cups are plates, cups का कोई भी हिस्सा प्लेट में जाने से रिस्ट्रिक्टेड है। ओके, इसको भी PN कर देते हैं, नहीं तो कंफ्यूज हो जाओगे। Some pens are not plates, अब यहां बच्चे कंफ्यूज होते हैं बेटा। सम पेन्स, पेन का वो हिस्सा जो कप में है वो प्लेट में जाने से रिस्ट्रिक्टेड है, वो बिल्कुल सही बात है बेटा, गलत नहीं है। ऑल पेन्स are plates, नहीं, पेन्स और प्लेट्स में सम not के अलावा कोई डायरेक्ट रिलेशन नहीं है, तो बाकी सारे जो है डेफिनेट कंक्लूजन फॉल्स हो जाएंगे। Some plates are not pens, plates और पेन्स में सम not का रिलेशन नहीं लगा सकते, पेन्स और प्लेट्स में लगा सकते हो, तो ये भी वैलिड नहीं होगा। अब इसका आंसर क्या बनता है, ओनली कंक्लूजन वन फॉलो, जो आपको दिख रहा है उसके अलावा कुछ नहीं है। बट अगर इसमें आइदर और होता तो फिर आप इसको कंसिडर करते हैं, क्योंकि ऑल और सम not का पेयर बन रहा है, इसको एक बार चेक कर लेते हैं आप, ठीक है। बट इसमें आइदर और नहीं है तो टेंशन लेने की कोई बात नहीं। चलिए पॉज कीजिए, सॉल्व कर लीजिए। ग्रेट, ये क्वेश्चन क्लास में एज it is मैंने बता रखा है, ठीक है, मतलब क्वेश्चन डिफरेंट है बट लॉजिक सेम है। मैंने आपको बताया था नंबर्स यूज करते हुए वो इसको चाइनीज कोडिंग जैसा दिखा सकता है, बट चाइनीज कोडिंग होती नहीं है, लॉजिक कुछ और होता है, और वो लॉजिक एक ही होता है हमेशा। क्या लॉजिक होता है? रेड में कितने लेटर्स हैं? 3। फोर्ट में कितने लेटर्स हैं? 4। इज और इन में कितने हैं? 2 2। और दिल्ली में कितने हैं? 5। बस यही लॉजिक है। आपसे मांग रहा है पोल्यूशन लेवल is changing का कोड मांग रहा है। पोल्यूशन में कितने लेटर बेटा? 9 लेटर हैं, तो 9 से स्टार्ट होता हुआ आंसर आएगा, खत्म हो गई कहानी। क्रैक कर लिया ना, उसके बाद आपको सेकंड्स लगना चाहिए आंसर निकालने में, और आगे चेक नहीं करना है। इतना कॉन्फिडेंस बढ़ा लो कि आंसर निकाला मतलब सही है, आगे जाओ, ठीक है। <clears throat> तो यहाँ पे ये प्रैक्टिस वीडियो खत्म होती है। मैंने काफी वेरिएशंस लाए हैं, अलग अलग टाइप के क्वेश्चंस आपके लिए लेकर के आया हूँ। होप आपको मजा आया हो। क्वेश्चंस का लेवल बहुत डिफिकल्ट नहीं है, बट बहुत ईजी भी नहीं है, मॉडरेट लेवल पे है। हाँ ये है कि मेरे बच्चे तैयारी अच्छी कर रहे हैं, वो मुझे दिख रहा है और आपको भी नजर आ रहा होगा। तैयारी अच्छी करोगे तो ये चीजें आप ज्यादा अच्छे से, ज्यादा ईजिली, ज्यादा फास्ट कर पाओगे। वरना मैं डे वन से कहता हूं logical reasoning एक ऐसा सब्जेक्ट है, अगर आपको कोई नहीं भी पढ़ाएगा so you will be easily able to solve almost majority of questions. Then why am I required is so that I can bring down your time in a competitive exam. Competitive exam में हर चीज को कम समय में करना बहुत महत्वपूर्ण होता है, राइट? ताकि वो बचाया हुआ समय आप दूसरे सब्जेक्ट्स को दे सको जहां पे ज्यादा टाइम लगता है। So that is the aim. यहाँ पे क्वेश्चन खत्म करेंगे, बट जो लोग मेरी सेशंस में आते हैं उनको ये पता है कि रूखा सूखा नहीं भेजूंगा। एक बोनस क्वेश्चन दे रहा हूं, उसका आप जो है पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लीजिए या पॉज करके देख लीजिए, उसका सोल्यूशन निकालिए। ये वीडियो जब एंड होगा तो उसके कमेंट बॉक्स में, एंड होने के बाद वाले कमेंट बॉक्स में आप इसको डाल देंगे, राइट, और करेक्ट आंसर, और फिर जो है इसके ऊपर मैं डिस्कशन आगे कभी कर लूंगा, राइट। तो ये है वो बोनस क्वेश्चन, इसका स्नैपशॉट ले लीजिए और वीडियो खत्म होने के बाद कमेंट बॉक्स में जरूर इसका आंसर डालिए। With that we'll end the session here today. जो बच्चे ये वीडियो पहली बार देख रहे हैं या जिन बच्चों ने अभी तक Adda247 का एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं किया है, please go ahead and do the same. It is actually very beneficial. यहाँ पे इंडिविजुअल टीचर्स की कम्युनिटीज बहुत तेजी से, बहुत वायरली ग्रो कर रही है, जहां पे one on one communication teachers के साथ बच्चों का डायरेक्ट है। किसी और फोरम पे जाने की, कहीं और कनेक्ट होने की जरूरत ही नहीं पड़ रही है, टेलीग्राम की भी जरूरत नहीं पड़ रही है। बच्चे सीधा डाउट पूछते हैं, उनको सीधा आंसर मिलता है और वो डाउट का आंसर बाकी बच्चे भी देख पाते हैं, उनको बेनिफिट मिलता है। उसके अलावा कुछ पोल्स, क्विजेज और हर सेशन की फ्री पीडीएफ वहां पे अवेलेबल है आपको, राइट। सेशन के तुरंत बाद कहीं और पहुंचे ना पहुंचे, वहां सबसे पहले पहुंचेगी, इस सेशन की भी पहुंचेगी। तो आप जा करके इन पीडीएफ्स को एक्सेस कीजिए, कम्युनिटी को ज्वाइन कर लिए, और अगर नहीं किया है अब तक तो एप्लीकेशन को जरूर डाउनलोड करिए। कुछ अगर फॉल्टी लग रहा है तो एक नया अपडेट आ गया है, उस अपडेट को कर लीजिए या रीइंस्टॉल कर दीजिए वापस, सब कुछ परफेक्टली फाइन चलने लग जाएगा। इसके अलावा आप टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर सकते हैं, इस QR code को स्कैन करके। टेलीग्राम पे भी मल्टीपल चीजें आपके लिए मल्टीपल कंटेंट फॉर्म में अवेलेबल है, प्लस एग्जाम के रेगुलर अपडेट्स भी आते हैं। कभी कभी हम जैसे फैकल्टीज वहां पे लाइव भी आ जाते हैं आपके लिए, तो उसके लिए भी टेलीग्राम चैनल बहुत इंपॉर्टेंट है। Next most important point while ending this session is this number which is flashing right here in front of you. इस नंबर को आप सेव कर लीजिए। जितने भी बच्चे ये वीडियो देख रहे हैं, चाहे वो CUET PG LLB के हैं, चाहे वो MHCET law के हैं, चाहे वो स्लैट के बच्चे हैं, AILET के बच्चे हैं, किसी भी एग्जाम के लिए आप लॉ रिलेटेड संबंधी कोई भी दुख तकलीफ या जानकारी आप चाहते हो, किसी कोर्स के बारे में जानना चाहते हो, एडमिशन लेना चाहते हो, कोई भी डिटेल्स, यहाँ पे हमने एक स्पेशल बैकएंड पे टीम बिठाई है, स्पेशल एक्सपर्ट्स की टीम है जो खास सिर्फ आपकी प्रॉब्लम सुनने और उसका हल निकालने के लिए है। तो इस नंबर को सेव कर लीजिए, इस पे कॉल मिलाइए और जो है पूरा लाभ उठाइए।
इसके साथ साथ जो बच्चे पेड कोर्स लेने में इंटरेस्टेड हैं वो डेफिनेटली पेड कोर्स ले सकते हैं। इस नंबर पे भी कॉल करके आप ले सकते हो, या आप एप्लीकेशन डाउनलोड करके पेड कोर्स ले सकते हो, या वेबसाइट से जाके ले सकते हो। जब भी कोड लोगे, जब भी कोर्स लोगे, सब्सक्राइब करोगे, definitely add the code MR live, it is going to give you maximum discount. साथ साथ आप कोड लगाओ या ना, मैं आपको यह भी बता देता हूं, ये मेरा ईमेल आईडी है, मैं यहां पे लिख रहा हूं। तो आपको कोई भी पर्सनल गाइडेंस चाहिए, कोई भी मेंटोरशिप चाहिए, आप मुझसे इस ईमेल आईडी पे भी कनेक्ट हो सकते हैं। इससे बेटर है आप कम्युनिटी पे भी कनेक्ट हो सकते हैं, that is the best. हाँ, जो बच्चे कोड लगा करके मुझे ईमेल भेज देंगे उनके लिए और जो है कुछ स्पेशल डेटा और मेरे पास इंटरेस्टिंग चीजें हैं जो पढ़ाई में आपके और हेल्प कर सकती हैं, कुछ ई बुक्स वगैरह भी निकाल के मैं आपको दे सकता हूँ, तो आप इस पर ईमेल कर सकते हैं, राइट। एक बार मैं आपको दिखा देता हूँ कि कैसे आप पेड कोर्स को सब्सक्राइब कर सकते हैं। ये आपकी पीडीएफ के लिए मैंने काम कर दिया है। देखिए, वेबसाइट पे जाकर के Adda247 search करेंगे, इसको सिलेक्ट करेंगे, <clears throat> यहाँ से आप कोर्स सिलेक्ट करेंगे, यूजी पीजी एंट्रेंस एग्जाम्स पे जाएंगे, लॉ एंट्रेंसेस सिलेक्ट करेंगे। अब यहाँ पे आपको जो भी एग्जाम के लिए आप केटर करना चाहते हो, LAW MAHAPACK भी ले सकते हैं, बेस्ट चल रहा है वो, डबल वैलिडिटी का टाइम चल रहा है और ये बहुत ज़्यादा देर तक लास्ट नहीं करेगा, तो जाकर के ज़रूर इसको चेक कर लीजिए। आप इसमें कोर्स ले लीजिए, बाय now पे क्लिक कर लीजिए और यहाँ पे अगर आप कूपन कोड डाल देते हैं तो आपको मैक्सिमम पॉसिबल डिस्काउंट नज़र आ जाएगा। आप देख सकते हो यहाँ पे जो अवेलेबल डिस्काउंट था उससे ज़्यादा का डिस्काउंट आपको यहाँ पे अवेलेबल हो गया है, मिल रहा है, प्लस डबल वैलिडिटी मिल रही है। ये चेंज होता रहता है, तो उसके हिसाब से जितना जल्दी करेंगे उतना ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि एक बार सीट्स फिल हो गई तो फिर ये डिस्काउंट आपको नहीं मिल पाएगा, right. So definitely go ahead and use the benefit. इस 40% पे एक एडिशनल बेनिफिट आप और ले सकते हो कि अगर आप वेबसाइट से नहीं, कॉल से नहीं, अगर आप एप्लीकेशन डाउनलोड करके ऐप बैच लेते हो तो इस पर 1% एडिशनल डिस्काउंट है। तो इस वीडियो को देखने के बाद एप्लीकेशन पे जाकर के ये कोर्स परचेज कीजिए और फुल बेनिफिट्स उठाइए, right. With that I will end this video here. Thank you so much guys, bye bye, take care, नमस्कार, जय हिंद।